स्टूडेंट SSC je के एडमिट कार्ड आउट होते चले जा रहे हैं, आप अपना अपना स्टेटस देखते जा रहे होंगे, एडमिट कार्ड आउट हो गए हैं वो भी बता सकते हैं। लेकिन इस बार एक बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट है कि आप अगर एसएससी का एडमिट कार्ड डाउनलोड करते हैं तो कुछ स्पेशल इंस्ट्रक्शंस एसएससी द्वारा दिए गए हैं। मैं स्पेशल इंस्ट्रक्शंस बता देता हूं, क्योंकि अक्सर जब भी पेपर देने जाते हैं बच्चे तो किसी ना किसी वजह से, बहुत छोटी छोटी वजहें होती हैं जिसकी वजह से पेपर में या तो कैंसिलेशन हो जाता है, या फॉर्म रिजेक्ट हो जाता है, या एग्जाम देने में देरी एक मिनट देर पहुंचे, या कोई छोटी छोटी वजह की वजह से हम लोग पीछे रह जाते हैं। नहीं रहना है। चलिए, सबसे पहला इंस्ट्रक्शन उन्होंने बोला है कि candidate should note that while sitting in the examination they must have an original photo identity card which has the same date of birth as it is printed in the entry certificate. यानी कि जो एडमिट कार्ड आया है उसी एडमिट कार्ड से जो आपका, जो आपने डेट ऑफ बर्थ डाली थी वो आपके आइडेंटिटी कार्ड में होगा। तो आपको अपना एक ओरिजिनल आइडेंटिटी कार्ड जब पेपर देने जाएंगे तो लेकर साथ में जाना है। एसएससी का क्लियर है। बाद में वहां पे क्या होता है, हम कई बार नेग्लिजेंस कर देते हैं और आइडेंटिटी कार्ड ले जाना भूल जाते हैं, और फिर वो वहां पर हमें कह देते हैं कि नहीं तुम्हारी तो भैया एडमिट कार्ड से फोटो मैच नहीं कर रही है तो बेटा बाहर रहो, ठीक है। तो ये नहीं चाहते हम। दूसरा ये कहता है कि if the date of birth is not given in the original photo official identity card, अगर जो आइडेंटिटी कार्ड आप लेकर जाते हैं उसके अंदर आपकी डेट ऑफ बर्थ नहीं दी गई है, then the candidate must have an additional government original certificate proof of their date of birth. जैसे कि आपका टेंथ की मार्क्स पासिंग आउट सर्टिफिकेट होता है, या फिर आपका आधार कार्ड में आधार कार्ड में लिखा होता है, या कोई भी एक गवर्नमेंट सर्टिफाइड आइडेंटिटी प्रूफ होना चाहिए जिसमें कि आपका डेट ऑफ बर्थ लिखा हो जो कि एडमिट कार्ड के अंदर है, ठीक है ना। तो मतलब जरूरी नहीं है कि एक पर्टिकुलर कोई डीएल ही लेकर जाना है या आधार कार्ड ही लेकर जाना है, एक पर्टिकुलर गवर्नमेंट सर्टिफाइड होना चाहिए। तीसरा कहते हैं the date of birth mentioned in the original photo identity card और official certificate as a proof of the admission certificate and the date of birth does not match. अगर मान लेते हैं आपके आइडेंटिटी कार्ड में और आपके एडमिट कार्ड के अंदर डेट ऑफ बर्थ मैच नहीं कर रही है, उस केस में then the candidate will not be allowed to appear in the examination. उस केस में आपको अपीयर होने के लिए अलाउ नहीं किया जाएगा। तो देख लीजिए यहाँ पे क्लियरली लिखा हुआ है, इस चीज को आपको ध्यान में रखना है, इसलिए अपना वही आइडेंटिटी कार्ड रखें जिस आइडेंटिटी कार्ड में आपने वो डेट ऑफ बर्थ डाली है जो कि आपने रजिस्ट्रेशन करते समय या फॉर्म भरते समय डाली थी। और यहां पर last, the type of certificate allowed, कौन कौन से सर्टिफिकेट अलाउ किए जाएंगे, डेट ऑफ बर्थ सर्टिफिकेट, ठीक है ना, या फिर matriculation sheet date of birth उससे आप लिख सकते हैं, या मैट्रिकुलेशन पासिंग आउट सर्टिफिकेट जैसे कि मैंने आपसे बोला भी था अभी, या इंटरमीडिएट की मार्कशीट हो गई, या फिर date of birth certificate by the government of India issued हो गया, या कास्ट सर्टिफिकेट हो गया आपका, या डोमिसाइल सर्टिफिकेट हो गया आपका, या ऐसा कोई एजुकेशनल क्वालिफिकेशन सर्टिफिकेट हो गया, ठीक है ना। Candidates not allowed affidavit certificate with date of birth, कि आप कोई एफिडेविट बनाकर लेगा और क्या नहीं मैं जी मैंने तो एफिडेविट बनवा रखा है जी, ना ना ना, कहेंगे जी नहीं, बात खत्म होगी जी ना, तो मतलब ना, सिर्फ यही मान।
लास्ट है राशन कार्ड। ऐसा नहीं है कि राशन कार्ड लेकर पहुंच गए, ऐसा भी नहीं करना है, ठीक है। तो बच्चे देखिए, आप सब लोग समझदार हैं, इंजीनियरिंग की कैटेगरी के हैं, सबसे ऊपर आईक्यू लेवल के बच्चे हैं, ठीक है ना, और ये छोटी छोटी बातें आप समझते हैं। इसके बाद आपने I read the instruction submit करेंगे और जाएंगे और अपना रजिस्ट्रेशन नंबर डालकर, रोल नंबर डालकर आप डाउनलोड कर सकते हैं। हालांकि यहां पर आप देख लीजिए नॉर्थ वेस्टर्न रीजन का आपका एडमिट कार्ड आउट हो गया है। इसके साथ साथ आप देखेंगे वेस्टर्न रीजन का आउट हो गया और मल्टीपल रीजन का आउट हो गया है। अगर किसी को कोई दिक्कत है तो वीडियो के नीचे कमेंट करके बताएं कि उनके साथ ये प्रॉब्लम आ रही है। मैं कोशिश करूंगा आपके हर कमेंट के ऊपर रिएक्ट करूं और उसकी सोल्यूशन आपको प्रोवाइड करूं। लेकिन इसके साथ सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट, ठीक है ना, वो ये है कि आपको एक फॉर्म भी मैंने वीडियो की कमेंट सेक्शन में दिया गया है, जिसमें भर दें अपना नाम, अपना डेट, किस तारीख को आपका पेपर पड़ रहा है, किस शिफ्ट में पड़ रहा है, ताकि मैं आपको एक एडिशनल ग्रुप में ऐड कर सकूं जिसके माध्यम से आप उन सभी बच्चों से जुड़ सके जिनका सेम टाइमिंग पर पेपर है और आपको एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से एक एडिशनल मदद मिल सके। तो उस फॉर्म को भरना ना भूलें, अपनी ब्रांच डाल दें, अपना नाम डाल दें और अपना शिफ्ट और किस दिन आपका पेपर पड़ रहा है, ठीक है ना। अब इसके साथ साथ सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट, सभी लोग मेरा टेलीग्राम ग्रुप जरूर ज्वाइन कर लेंगे, क्योंकि एग्जाम का आखिरी सात दिन का बहुत क्रूशियल समय हमारे पास बचा है और इस क्रूशियल समय के अंदर हम सब लोगों को फुल फ्लेज में काम करना है, क्योंकि अभी वो समय है या तो जान लगा दो या जाने दो। तो टेलीग्राम ग्रुप का लिंक भी आपको कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा, जिसका नाम है शुभम अग्रवाल सर टेक्स्ट बुक। तो क्लिक करें लिंक पे, ज्वाइन करें और सभी अपडेट्स एग्जाम को लेकर आपको रेगुलर बेसिस पर मिलती रहेंगी। जय हिंद, धन्यवाद।